आपको आवाज़ आ रही है बेटा? यस बताइए, आवाज़ आ रही होगी तो प्लीज़ बताइए। यस और नो प्लीज़ बताओ। चलिए, yes, uh, <clears throat> hello, well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. Specially, uh, जो यहाँ पे ऑनलाइन डाउनलोड करके देखेंगे उनके लिए गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग। सो दोस्तों चलिए आज का सेशन हम स्टार्ट करेंगे और आज के सेशन में स्टार्ट करने के पहले कुछ चीज़ें मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ। uh, कल आपके लॉगिन में कुछ टेक्निकल रीज़न की वजह से नोट्स अपलोड नहीं हो पाई, आज वो टेक्निकल रीज़न सॉल्व हो जाएगा, सो डोंट वरी, नोट्स अपलोड हो जाएगी। नेक्स्ट मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पे वो पीडीएफ अपलोड हो जाएगी। नेक्स्ट uh, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि यस, आपको क्या कंटेंट शेयर करना है ये मैं डिसाइड करूँगा, ठीक है। Uh, कुछ स्टूडेंट्स की स्पेशल रिक्वायरमेंट रहेगी कि जो भी मैं नोट करता हूँ यहाँ पे वो शेयर करो। ये मेरे लिए प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है बेटा, क्योंकि ये थ्योरी सब्जेक्ट है। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में पॉसिबल हो जाता है क्योंकि वो आप चीज़ें समझ जाते हो, लेकिन ये थ्योरी सब्जेक्ट में मैं कुछ भी लिखता हूँ यहाँ पे, तो हर कंटेंट शेयर करना पॉसिबल नहीं है। जो जो कंटेंट आपके लिए रिलेवेंट है वो मैं बिल्कुल शेयर कर दूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये कहूँ कि जो मैं चार्ट्स यहाँ ड्रॉ करके दूंगा वो अगर, क्योंकि आप यहाँ ड्रॉ कर रहे हो तो वो पॉसिबल हो सके तो मैं वो भी शेयर कर दूंगा, लेकिन हर जो भी मैं यहाँ नोट करूँगा सभी कंटेंट शेयर नहीं होगा, क्योंकि क्या होता है जब आप बाद में पढ़ने बैठते हो तो वो सिचुएशन में मैंने को, कि कोई शॉर्ट में लिखा होगा तो अननेसेसरी आप मुझे बाद में डाउट पूछते हो कि सर आपने क्या लिखा था यहाँ पे, जबकि वो कोई भी रिक्वायर्ड नहीं है एग्जाम के हिसाब से, हमें सिर्फ उस कॉन्सेप्ट को समझना है, इसलिए ये बात बहुत क्लियरली समझ लो। Point number two, demo lectures YouTube पे तीन ही रहेंगे। अरे दस ग्यारह लेक्चर तो कस्टम्स के हैं, ओके अगर आप कहोगे कि यहाँ पे डेमो लेक्चर पांच लेक्चर डाल दो तो प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है। ओके, डेमो लेक्चर्स यहाँ पे तीन ही रहेंगे।
ओके, और प्लीज जो भी स्टूडेंट कनेक्टेड है, ओके, यहाँ पे वो आ, आ, यहाँ मैसेज जो है, चलिए तो स्पैम ना करें और हमारा डिस्कशन बिना टाइम के वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आर यू रेडी? ये कैमरा कलर कॉम्बिनेशन में थोड़ा प्रॉब्लम जा रहा है, हो सकता है इन बिटवीन कैमरा बंद पड़ जाए। कल तो ठीक किया था, लेकिन अगर बंद पड़ जाए तो पेशेंस रखना, मैं वापस कनेक्ट हो जाऊंगा। ओके, चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। यस दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ, कहो मेरे साथ, जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा। आए हम कुछ अच्छा करना है। तो इस बार idt में 80 पार। चलिए सबसे पहले तो हम रिवाइज कर लेते हैं जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने यहाँ पे देखे हैं। ओके, यहाँ कुछ ज़्यादा डिटेल डिस्कशन तो ओके हमने अभी तक स्टार्ट ही नहीं किया है। एक कॉन्सेप्ट ऑफ लेवी हमने यहाँ पे देखा है। चलिए हमने क्या देखा था, आर्टिकल 265। आर्टिकल 265 क्या कहता है? ओके, अगर कोई भी टैक्स इंडिया में लगाना हो तो उससे रिलेटेड लॉ बनाओ। फिर दूसरा सवाल यह आता है कि इंडिया में लॉ कौन बना सकता है। ओके, आर्टिकल 245। ओके, आर्टिकल 245, ओके, ये कहता है इंडिया में लॉ दो अथॉरिटी बना सकती है। एक है पार्लियामेंट जो पूरे इंडिया से रिलेटेड लॉ बनाएंगी, और एक है लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट, ओके, जो यहाँ पे स्टेट से रिलेटेड लॉ बनाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल 246 में टोटल थ्री लिस्ट है। List one called as union list, list two called as state list और list three called as concurrent list. Okay, जिसे हम कॉन्करेंट लिस्ट कहते हैं। नाउ ओके, आपके लिए एग्जाम क्या, फॉर एग्जाम पर्पस क्या इंपॉर्टेंट है? ओके, एंट्री नंबर 83 जो कस्टम ड्यूटी लगाने का पावर देती है, इंक्लूडिंग एक्सपोर्ट ड्यूटी। ओके, ये थोड़ा याद रखना। उसके बाद में हिरार्की हमने देखी थी, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ये हमारा सुप्रीम लॉ है। All acts, uh, uh, all acts are emanates from the Constitution of India. Okay, उसके बाद में act, act pass by the parliament और state legislature. Okay, it uh, emanates from Constitution of India. And third, okay, अगर कोई कॉन्ट्रडिक्शन आए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में तो obviously Constitution of India is supreme law that will prevail. Okay, rules कौन बनाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट और state government for proper implementation of act. Okay, next regulations for proper administration of act जो सीबीआईसी बनाती है।
नोटिफिकेशन गवर्नमेंट इशू करता है in official gazette, normally related to exemptions and procedure. और सर्कुलर, सर्कुलर सीबीआईसी के क्लैरिफिकेशंस होते हैं, इंस्ट्रक्शंस होते हैं या डायरेक्शंस होती है, स्पेशली वो एरिया में जहां लॉ एम्बिग्यूअस है, to maintain the uniformity in that area where the law is ambiguous, तो वो केस में क्या इश्यू होते हैं बेटा, वो केस में यहाँ इश्यू होते हैं सर्कुलर्स। चलिए ओके, तो ये हमने देखा रिगार्डिंग टू यहाँ पे सर्कुलर। नेक्स्ट, अब यहाँ ओके हमने पहला चैप्टर स्टार्ट किया था कस्टम्स एक्ट का लेवी। ओके, कोई भी इकोनॉमिकल लॉ थ्री स्टेजेस में कैरी होता है, levy, assessment and collection. Okay, तो यहाँ पे सबसे पहले इस चैप्टर में देखेंगे कि लेवी किसके ऊपर आती है, क्रिएशन ऑफ चार्ज, उसके बाद में quantification of charge and then collection of charge. अब दोस्तों यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस मैंने पहले ले लिए, जैसे कन्वेंस। जब भी मैं कन्वेंस यूज करूँ तो वेसल, एयरक्राफ्ट और व्हीकल। जनरली कन्वेंस ये वर्ड तब यूज होता है जब यहाँ पे कार्गो लाने के लिए, गुड्स लाने के लिए या पैसेंजर्स लाने के लिए वो यूज किया जाता है, ओके, ड्यूरिंग जर्नी। अब cargo nothing but the big okay containers goods, उसे कार्गो कहा जाता है, ठीक है। नाउ ओके, साथ साथ में एक चीज यहां समझ लो, हमने जब सेक्शन 12 देखा था और गुड्स की डेफिनेशन देखी थी, तो सेक्शन 12 में गुड्स की डेफिनेशन में हमने क्या देखा था, हमने ये देखा था कि उसमें भी वेसल, व्हीकल, एयरक्राफ्ट है, लेकिन what is the difference between goods definition and conveyance definition. जब कोई वेसल, व्हीकल, एयरक्राफ्ट पहली बार हमारे ओनरशिप में इंडिया में आ रहा है टू रन द बिजनेस, तो वो गुड्स होता है, और एक बार वो उसका कस्टम ड्यूटी पे कर दिया, रजिस्ट्रेशन हो गया, तो वो बन जाता है कन्वेंस। कन्वेंस पे ड्यूटी नहीं आती है। हाँ, जब पहली बार लाते हो तो उसके ऊपर एज अ गुड्स ड्यूटी आती है। दूसरा व्हीकल, व्हीकल में आप ट्रेन भी कवर करोगे। Okay, third dutiable goods. Dutiable goods मतलब ऐसा गुड्स जो लायबल टू ड्यूटी है पर उसके ऊपर अभी तक कस्टम ड्यूटी पे नहीं हुई है। अब दोस्तों यहाँ पे ओके, मैं आपसे कहूँ कि ड्यूटीएबल गुड्स में जहां तक देखा जाए तो जैसे आ, कल हमने जो बात पे एंड किया था कि जैसे गुड्स ने टेरिटोरियल वाटर क्रॉस कर दिया, लायबिलिटी आ गई, लेकिन उसकी ड्यूटी पे होती है जब वो कस्टम्स एरिया से क्लियर होता है। तो ओके, टेरिटोरियल वाटर से लेके तो जब तक गुड्स क्लियर नहीं होता है तब तक ओके यहाँ पे वो गुड्स का स्टेटस जो होता है वो ड्यूटीएबल गुड्स होता है, यानी चार्जेबल टू ड्यूटी, पर जिसके ऊपर हमने ड्यूटी पे नहीं किया है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट बेटा यहाँ पे चार्जिंग सेक्शन। चार्जिंग सेक्शन ये मैंने डायरेक्ट सेक्शन 12 से इसलिए स्टार्ट किया, रीजन ये है बेटा, क्यों? क्योंकि आ, हमें पहले ये जानना है कि कौन सा ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर लेवी रखा हुआ है, ओके, लायबिलिटी क्रिएट किया हुआ है।
सो दोस्तों यहाँ पे, अ, सेक्शन 12 ये बताता है, इसके पहले के सेक्शन प्रोसीजर से रिलेटेड है जो चैप्टर 2 में हम देखेंगे। ओके, तो यहाँ पे, अ, आप अगर डायरेक्टली इसको चार्ट में पढ़ते हो और वही पॉइंट वाइज मैनर में पढ़ते हो तो आपको ये समझ में आता है कि लेवी किसके ऊपर है। तो बेटर वे ये जो चार्ट है आज कंप्लीट करेंगे और इसका स्क्रीनशॉट मैं आपको शेयर कर दूंगा। ओके, बहुत सारे चार्ट्स ऐसे हो गए कि जहां पे ओके एक स्क्रीनशॉट में पॉसिबल नहीं होगा, तो मैं आपको दो स्क्रीनशॉट यहाँ पे Telegram ग्रुप में शेयर कर दूंगा। स्पेशली वो स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा यूजफुल होगा जो अभी मेरे साथ लाइव स्ट्रीमिंग में कर रहे हैं। हाँ, वो स्टूडेंट जो बाद में ऑनलाइन डाउनलोड करके देखेंगे, ओके, या एक महीने बाद देखेंगे या दो महीने बाद देखेंगे, तो उनको Telegram ग्रुप में जाके ओके डॉक्यूमेंट्स में या इमेज शेयर में उनको सर्च करना पड़ेगा। Okay, but I will try my best कि उसकी पीडीएफ मैं यहाँ पे पिन करके रखूँ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे सेक्शन 12 जो है, यहाँ सेक्शन 12 हम देखेंगे। अ, सेक्शन 12 क्या कहता है? सेक्शन 12 कहता है except as otherwise provided in this act और any other law for timing in force, duties of custom called as BCD, basic customs duty, okay, shall be levied at such rate as may be specified under Custom Tariff Act, uh, or any other law for timing in force. यहाँ पे ख्याल रहे, uh, सिंपल वर्ड में अगर मैं आपको ये बताऊं तो अदर लॉज की प्रोविजन सेक्शन 12 पे प्रिवेल होगी अगर कोई कॉन्ट्रडिक्शन होगा, या इसी से एक्ट की प्रोविजन प्रिवेल होगी अगर कोई कॉन्ट्रडिक्शन होगा। दूसरी बात आपको ये बता दूं कि कस्टम ड्यूटी जिसे बीसीडी कहा जाता है, बेसिक कस्टम ड्यूटी, ये कौन से रेट से पे होगी? तो रेट आएगा कस्टम टैरिफ एक्ट से, कस्टम टैरिफ एक्ट 1975। ओके, तो अब मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, कस्टम्स एक्ट 1962 है और कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 है। ओके, तो ये जो गैप है 13 साल का, तो तब तक रेट कहां से लिया जाता था? तो आपको ये बता दूं, तब उसके पहले रेट कस्टम एक्ट खुद में ही था, जैसे custom act itself provides the rate, उनके टैरिफ थे, लेकिन ओके 1975 में हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे आए और हमने हमारा टैरिफ जो है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे बनाया और एक्ट बना कस्टम टैरिफ एक्ट 1975। ओके, चलो यहां तक तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। The main unique feature of levy क्या है? ओके, तो वो है there must be a goods. यानी अगर मैं आपको पूछूं कि भाई सिंपल वर्ड में बताओ कि कस्टम्स की ड्यूटी की लेवी कब आती है, तो there must be a goods, goods होना चाहिए और that goods must be imported into India और एक्सपोर्टेड फ्रॉम इंडिया। हाँ, रेट कस्टम टैरिफ एक्ट से आएगा। ओके, तो अब यहाँ पे duties of custom shall be levied on goods which are imported into India or exported from India. अब दूसरी बात बेटा, यहां अगर हम देखें तो what is the definition of goods in customs? Customs में क्या डेफिनेशन है? तो गुड्स की डेफिनेशन ओके आपको थोड़ी लर्न करनी पड़ेगी। सेक्शन 222 सेक्शन लर्न हो जाए तो अच्छी बात है। गुड्स इंक्लूड्स, चलो मेरे साथ रिवाइज करो, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, मेरे साथ रिवाइज करो। Goods includes vessel, aircraft and vehicle, stores, baggage, currency और निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट और any other kind of movable property, उसे हम गुड्स कहेंगे। यहां पे तो यहाँ ओके गुड्स इंक्लूड्स वेसल, यहाँ पहले लेते हैं वेसल, एयरक्राफ्ट और व्हीकल। जैसे मैंने अभी बताया कि फर्स्ट टाइम जब आप इंपोर्ट करोगे अपने नाम के लिए, अपने ओनरशिप में, तो तब आपको कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़ेगी। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो goods include stores. Okay, next अगर हम बात करें तो गुड्स इंक्लूड स्टोर्स। स्टोर्स यानी क्या, ये कोई कार्गो नहीं है, ये शिप जब लॉन्ग जर्नी में अपने पैसेंजर्स के लिए, क्रू मेंबर्स के लिए कुछ गुड्स रखती है, और जैसे, अ, फूड आर्टिकल्स हो गए या फिर कंजम्पशन आर्टिकल्स हो गए, ओके, कोल्ड ड्रिंक हो गई या ड्रिंक हो गई, ओके, जो ओके वेसल और एयरक्राफ्ट में कैरी होते हैं उसे जो है यहाँ पे ओके स्टोर्स कहा जाता है। जब कोई शिप बाहर से आती है तो स्टोर्स लेके आती है, और जो वेसल के ऑपरेशंस के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे फ्यूल, स्पेयर पार्ट्स और अदर आर्टिकल ऑफ इक्विपमेंट, आपने इमीडिएट फिटिंग हो या ना हो, ओके, तो जहां तक देखा जाए उसे भी स्टोर कहा जाता है। अगर, अगर आपने ये स्टोर्स लाए होगे और इंडिया में क्लियर करते हो तो वो भी गुड्स माने जाएंगे और शिपिंग कंपनी या एयरलाइन कंपनी को भी कस्टम्स ड्यूटी यहाँ पे पे करनी पड़ेगी। ओके, दूसरी बात अगर हम यहाँ देखें baggage, Baggage includes unaccompanied baggage but does not includes motor vehicle. थोड़ा इस बात को समझ लो। ओके, डेफिनेशन में कुछ ऐसा दम नहीं है, पर जनरल मीनिंग अगर देखें बैगेज का तो belongings with which one travel, यानी आपने ट्रंक्स में, बैग्स में जो भी गुड्स लाया, जो भी बिलोंगिंग्स है, ओके, तो वो गुड्स पे जो ओके ड्यूटी आएगी, क्यों ना आपके पर्सनल गुड्स हो। लेकिन ख्याल रहे अगर आपकी बैगेज बाद में भी आती है तो भी ड्यूटी आएगी, पर उसमें मोटर व्हीकल कंसिडर नहीं होगा। तो फॉर एमसीक्यू ये बात आप ध्यान रखें कि मोटर व्हीकल उसमें कवर्ड नहीं होगा। ओके, उसके बाद में करेंसी और निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। करेंसी और निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इन्होंने जस्ट फॉर डिक्लेरेशन पर्पस लाया है। मतलब क्या हुआ, मतलब वैसे तो करेंसी और निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पे ड्यूटी, अ, रेट जो है वो नील है, लेकिन जस्ट डिक्लेरेशन पर्पस के लिए उन्होंने लाया है। उसके बाद में any other kind of movable property, मतलब भाई लास्ट लाइन में तो क्लियर कर दिया जो मेन मेन है कि कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी यानी पिन से लेके एलिफेंट तक मिट्टी भी लाओगे, एक्सेप्ट ह्यूमन, आप कुछ भी लाते हो या एक्सपोर्ट करते हो तो कस्टम ड्यूटी आपके ऊपर आ सकती है। लेकिन ऑब्वियसली एक्सपोर्ट सब पे नहीं लगता है, गवर्नमेंट ने कुछ ही गुड्स पे एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई है। ओके, चलिए ये हमने यहाँ पे देखा। उसके बाद में on goods which are imported into India, okay, goods which are imported into India, तो अब हम बात करेंगे okay what do you mean by India. Custom purpose के लिए ध्यान से सुनिएगा, कस्टम पर्पस के लिए India includes territorial water of India.
India includes territorial water of India. मतलब कस्टम्स के लिए, कस्टम्स के लिए बोलो मेरे साथ एक बार, बोलो प्लीज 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 बोलो। ओके, कस्टम्स के लिए इंडिया जो है वो टेरिटोरियल वाटर तक ही माना जाएगा, ओके, उसके बियॉन्ड नहीं माना जाएगा। तो सर इंडिया का डेफिनेशन क्या हर एक्ट अपने कन्वीनियंस के हिसाब से बनाता है? यस, इनकम टैक्स में इंडिया का डेफिनेशन अलग हो सकता है, जीएसटी में अलग हो सकता है, कस्टम्स में अलग हो सकता है। तो आपको जो याद रखना है वो कस्टम के कॉन्टेक्स्ट में याद रखना है। ओके, तो territorial water of India, okay, वो इंडिया यहाँ पे कवर होगा। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें, ओके, तो इंपोर्ट की डेफिनेशन क्या है? With its grammatical variation and cognate expression, ये वर्ड नहीं भी लिखे तो भी चलेगा। मेन पार्ट क्या है, इंपोर्ट यानी क्या? तो import means bringing into India from a place outside India. Okay, bringing into India from a place क्या, आउटसाइड इंडिया, उसे इंपोर्ट कहा जाएगा। चलिए भाई, ओके, ये तो हमें समझ में आया। तो हम लास्ट डिस्कशन कौन से पॉइंट पे रोके थे? अगर आपको याद होगा तो लास्ट डिस्कशन हमने ये पॉइंट पे रोका था कि अगर कस्टम्स के हिसाब से इंडिया हम यहां तक मानेंगे, अगर टेरिटोरियल वाटर तक मानेंगे, तो when the goods are said to be imported into India, तो goods as soon as goods crosses the territorial water, I hope as soon as goods crosses the territorial water, okay, by ship, okay, by यहाँ पे एयरक्राफ्ट, ओके, या कोई भी मोड से टेरिटोरियल वाटर उसने क्रॉस किया, दैट्स ऑल, ओके, कस्टम ड्यूटी आ गई, आ जाएगी। और मैं आपको कहूँ क्या, उन्होंने कहा गुड्स इंपोर्टेड, मोड कोई भी हो, ड्रोन से लाओ, ये कहा कहा कि भाई गुड्स इंपोर्टेड बाय शिप तो ही ड्यूटी आएगी, गुड्स इंपोर्टेड बाय एयरक्राफ्ट तो ही ड्यूटी आएगी, goods imported by this mode तो ही ड्यूटी आएगी, नहीं। ओके, अगर आप सेक्शन 12 कहते हो तो दो लाइन उन्होंने यूज की है, गुड्स, दो सवाल पूछे जाएंगे, गुड्स हाँ, इंपोर्टेड हाँ, दैट्स ऑल, ओके, ड्यूटी आ जाएगी। फिर आप ड्रोन से लाओ, एनिमल से लाओ, एयरक्राफ्ट से लाओ, शिप से लाओ, ओके, पनडुब्बी से लाओ, ओके, आपको जो मोड से लाना है वो मोड से लाओ, पर आपके ऊपर ड्यूटी आ जाएगा। Is it clear? Yes, okay, जैसे ही टेरिटोरियल वाटर क्रॉस हो जाएगा। चलिए, पर अब आपको एक बात बताता हूं कि एक, एक सिंपल वर्ड में अगर मैं आपको एक सवाल पूछूं कि when the goods are said to be imported, कब बोला जाएगा, तो एक लाइन में आपका आंसर आना चाहिए कि जब उसने टेरिटोरियल वाटर क्रॉस कर दिया तब गुड्स इंपोर्ट माना जाएगा। Okay, I hope you understood, yes और नो? आपके जो भी क्वेश्चंस है मैं सब लूंगा, डोंट वरी। ओके, मैं बैठा हूं ना, फिक्र मत करो, मैं बैठा हूं ना, फिक्र मत करो, आपके जो भी डाउट्स क्वेश्चंस हो गए सब मैं एंटरटेन कर लूंगा। ठीक है, यहां तक बताओ क्लियर हुआ सभी को? डन, यस और नो? चलिए अब थोड़ा एक पॉइंट जो है, जस्ट मिनट बेटा, जस्ट मिनट।
हाँ चलिए मैं एक आपका पॉइंट लेना चाहूंगा। समझ लो यहां पे टेरिटोरियल वाटर के बाहर ओके कोई मिनरल ऑयल एक्सट्रैक्ट हो रहा है, ओके मिनरल ऑयल एक्सट्रैक्ट हो रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात, हाँ, टिल 200 नॉटिकल माइल्स, ये बहुत ही क्रिटिकल पॉइंट है। टिल 200 नॉटिकल माइल्स कोई मिनरल ऑयल एक्सट्रैक्ट हो रहा है, तो ऐसे केस में क्या होगा, अब ये जो मिनरल ऑयल एक्सट्रैक्ट हो रहा है इसके ऊपर जीएसटी आता है। भाई इसके ऊपर क्यों जीएसटी आता है? क्योंकि जीएसटी लॉ जब हम पढ़ेंगे ओके तो जीएसटी लॉ में इंडिया 200 तक माना गया है। जीएसटी लॉ में इंडिया 200 तक माना गया है, यानी 200 नॉटिकल माइल्स तक अगर आप कोई गुड्स का सप्लाई करते हो या सर्विस प्रोवाइड करते हो तो जीएसटी आता है। तो क्या होगा, जैसे रिलायंस इंडस्ट्री या ओएनजीसी ओके या एक्सट्रैक्शन कर रही है, अगर वो यहां एक्सट्रैक्शन कर रही है तो वो सिचुएशन में ध्यान से सुनो, यहां अगर वो एक्सट्रैक्शन कर रही है तो वो सिचुएशन में ओके जीएसटी आ जाएगा। अब ये जो इंडस्ट्री थी पेट्रोलियम प्रोडक्ट वाली, specially extraction of mineral oil और गैसेस, इनको गवर्नमेंट से प्रॉब्लम था। क्यों गवर्नमेंट से प्रॉब्लम था? क्योंकि जब 200 नॉटिकल माइल्स तक वो एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं तो उन पर जीएसटी लग रहा है, क्योंकि जीएसटी का स्कोप वहां तक जाता है और हर लॉ में इंडिया का डेफिनेशन अलग-अलग है। तो ऐसे केस में इनके ऊपर जीएसटी लग गया, ओके इनके ऊपर जीएसटी लग गया। अब जब यहां पे मिनरल ऑयल और गैसेस एक्सट्रैक्ट हुआ, आई रिपीट, मिनरल ऑयल और गैसेस एक्सट्रैक्ट हुआ और वो जब इंडिया में आया, वो जब इंडिया में आया तो कस्टम लॉ के, अगर कस्टम लॉ के हिसाब से मैं इंडिया टेरिटोरियल वाटर पे मानूं तो गड़बड़ क्या हो जाएगी? गड़बड़ ये हो जाएगी कि ओके जीएसटी भी लगा और जैसे ही मैं वो टेरिटोरियल वाटर के अंदर लाऊंगा तो bringing into India from a place क्या, आउटसाइड इंडिया, मतलब उसके ऊपर क्या लग गया, कस्टम्स भी लग जाएगा। क्यों? क्योंकि वो इंपोर्ट के डेफिनेशन में आ जाता है। क्योंकि इंपोर्ट की डेफिनेशन अगर आप ध्यान से पढ़ते हो तो ये कहीं नहीं लिखा है कि फॉरेन पोर्ट से आना चाहिए। आप हाई सी से भी लाते हो या टेरिटोरियल वाटर के बाहर से लाते हो तो वो इंपोर्ट मान लिया जाएगा, तो उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी भी लग जाएगी, तो दो दो टैक्स लग जाएंगे। अब ओके इंडस्ट्री कहती थी कि भाई ये गलत बात है ना, आप दो टैक्स कैसे लगा सकते हो, आप उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी भी, क्योंकि इंपोर्ट के डेफिनेशन में आ गया, उधर जीएसटी भी लगा दिया। तो ऐसे सिचुएशन में यहां पे okay specially extraction of mineral oil और गैसेस, बोलो मेरे साथ, बोलो मेरे साथ, ओके सभी, हाँ सीरियसली बोलना, जो चीजें मैं कहूँ बोलो मेरे साथ, तो आपको बोलना है। For extraction of mineral oil और गैसेस।
इन्होंने जो है ओके कस्टम जो है कस्टम टेरिटोरियल वाटर तक नहीं, इन्होंने कस्टम माना 200 नॉटिकल माइल्स तक। ओके, यानी एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल ऑयल और गैसेस के लिए इंडिया जो है वो इंडिया 200 नॉटिकल माइल्स तक माना जाएगा। मतलब, मतलब अगर आप 200 नॉटिकल माइल्स तक, 200 नॉटिकल माइल्स तक कोई एक्सट्रैक्शन करते हो तो वो विद इन इंडिया माना जाएगा फॉर कस्टम्स, इसलिए उसको bringing into India from a place outside India नहीं कहा जाएगा क्योंकि वो विद इन इंडिया है। इन सिंपल वर्ड उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी क्योंकि वो विद इन इंडिया ही हो रहा है। तो अब एक सवाल है फिर से, क्या सभी एक्टिविटी के लिए वो 200 नॉटिकल माइल्स तक है क्या कस्टम्स में इंडिया? नहीं। ओके, बाकी सारे गुड्स के लिए वो 12 नॉटिकल माइल्स तक ही माना जाएगा, लेकिन एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल ऑयल और गैसेस के लिए जो है वो इंडिया 200 नॉटिकल माइल्स तक माना जाएगा। तो अगर विद इन इंडिया एक्सट्रैक्शन होता है तो वो विद इन ओके उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी नहीं आती है। लेकिन अगर वो हाई सी में एक्सट्रैक्शन हुआ, अगर एक्सट्रैक्शन हाई सी में हुआ और वहां से लाया तो फिर ब्रिंगिंग इनटू इंडिया माना जाएगा और उसे इंपोर्ट माना जाएगा। आई होप ये पॉइंट समझोगे, क्योंकि ये पॉइंट पे ओके हो सकता है वो एक या दो मार्क का क्वेश्चन आपको पूछ सके, इसलिए ये पॉइंट मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूं। समझा क्या? समझा होगा तो फटाफट ई टाइप करो। ओके, समझा होगा तो फटाफट ई टाइप करो। चलो डन। चलिए <clears throat> जस्ट मिनट बेटा, एक पीपीटी ओपन कर लेता हूं मैं। और ये कौन सा फोल्डर ओपन कर रहा हूं उस पर ध्यान मत देना भाई, नहीं तो व्हाट्सअप करोगे सर आपने वो फोल्डर ओपन कर दिया, हमारे लेक्चर ना अपडेटेड है कि नहीं है, तो खींच के दूंगा। ओके, ये भाई मेरे पास जो पीपीटी जो फोल्डर में सेव होगी वो ओपन कर दूंगा। ओके, यहाँ पे फालतू के सवाल नहीं पूछने का। हम्म, चलो अब मैं एक केस स्टडी लेना चाहता हूं जो बहुत हेल्पफुल रहेगी हमारे, हमारे लिए to, uh, clarify the situation of customs. Okay, वो केस स्टडी क्या है चलो आपको समझा देता हूं। आगे एक सेक्शन आएगा और वो सेक्शन रहेगा सेक्शन 15। सेक्शन 15 वो कहता है <clears throat> आ, मैं थोड़ा आपको आपके साथ, आ, और डिटेल में लेना चाहूँगा, कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, ठीक है। आ, सेक्शन, अरे यार क्यों ऐसा हो रहा है, हम्म, सेक्शन 46, सेक्शन 47 और उसके बाद में सेक्शन 15, ठीक है, और सेक्शन 12। सर ये लिखना है क्या? नहीं। सर ये जो है ओके आप इसकी फाइल शेयर करोगे क्या? नहीं। ओके, कुछ चीजें मेरे को डिसाइड करने दो कि आपको क्या देना है क्या नहीं देना है, ठीक है। यहाँ पे टीचर मैं हूं, आप नहीं। <laughs> ठीक है। तो अब सेक्शन 12 क्या कहता है देखिए, ये आगे आएगा और आपको अच्छे से समझ भी जाएगा। सेक्शन 12 कहता है ओके जब इंपोर्ट होगा, ओके जब इंपोर्ट होगा मतलब जब टेरिटोरियल वाटर क्रॉस होगा, ओके जब गुड्स टेरिटोरियल वाटर क्रॉस होगा तो वो सिचुएशन में इंपोर्ट माना जाएगा। टेरिटोरियल वाटर क्रॉस होगा तो इंपोर्ट माना जाएगा। 46 कहता है जब आपका गुड्स कस्टम्स एरिया में आ जाता है, जैसे आपका जो गुड्स है और ये गुड्स कस्टम्स एरिया में आ गया, अनलोड हो गया कस्टम पोर्ट पे, let's take example okay Mumbai port पे या एयरपोर्ट पे अनलोड हो गया। अनलोड होने के बाद यहाँ पे इंपोर्टर, जिस जो ओनर होता है गुड्स का, जो गुड्स का ओनर होता है जिसको हम नाम देते हैं इंपोर्टर, ओके इंपोर्टर को गुड्स को क्लियर करने के लिए एक डॉक्यूमेंट फाइल करना पड़ेगा। और या आपने बहुत सी बार सुना होगा, नहीं सुना होगा तो अभी लर्न कर लेना। क्लियरेंस के लिए एक डॉक्यूमेंट फाइल करना पड़ता है और उस डॉक्यूमेंट का नाम होता है बिल ऑफ एंट्री। क्लियरेंस के लिए मतलब ओके जब आपको इंपोर्ट करते हो तो गुड्स आपके घर पे नहीं आता है, ओके वो पोर्ट एरिया में होता है और आपको एक एप्लीकेशन देना पड़ता है, वो एप्लीकेशन का नाम है बिल ऑफ एंट्री। ओके फिर आगे बढ़े bill of entry for home consumption, तो उसका मतलब क्या होता है मैं आगे बताऊंगा। अभी एक वर्ड लर्न कर लेना, बिल ऑफ एंट्री। तो आप अपनी बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, वो बिल ऑफ एंट्री फाइल करनी पड़ती है सेक्शन 46 में।
ओके, सेक्शन 46 कहता है कि भाई जो भी इंपोर्टर रहेगा, ओके, इंपोर्टर रहेगा, क्लियरेंस के लिए, क्लियरेंस के लिए उसको फाइल करनी पड़ती है bill of entry, bill of entry B by E, ठीक है। अब ये जो बिल ऑफ एंट्री फाइल होती है ये क्लियरेंस डॉक्यूमेंट होता है, ये एप्लीकेशन होता है जिसमें वो सब बताता है कि ये गुड्स मैंने कहां से लाया, कितना लाया, कितने क्वांटिटी में लाया, ये सारी चीजें उसके बिल ऑफ एंट्री में होती है। तो चलो भाई, अब वो बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा, डन, यहां तक क्लियर। अब उसके बाद में यहाँ बिल ऑफ एंट्री आपकी चेक की जाती है और वो बिल ऑफ एंट्री जो चेक की जाती है उसके बेस पे कस्टम ऑफिसर आपका गुड्स असेस करता है और क्लियरेंस ऑर्डर देता है। अब सेक्शन 47 क्या कहता है? सेक्शन 47 कहता है कि ये जो बिल ऑफ एंट्री है, इस बिल ऑफ एंट्री पे हमारे कस्टम ऑफिसर की ऑर्डर आएगी, कस्टम्स ऑफिसर की ऑर्डर आएगी और वो कस्टम ऑफिसर की ऑर्डर जो रहेगी, ओके, वो ऑर्डर मिलने के बाद ही आप गुड्स को क्लियर कर पाओगे। यानी जब तक आपको ऑर्डर नहीं मिलती है क्लियरेंस की, तब तक आप गुड्स घर पे नहीं ले जा सकते। अब ये ऑर्डर मिलने की कंडीशन क्या है? ये ऑर्डर मिलने की कंडीशन ये है कि आपने ओके जो भी कस्टम ड्यूटी असेस किया है, ओके, आपको वो कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ेगा, यानी पेमेंट ऑफ कस्टम ड्यूटी। यानी जब तक आप कस्टम ड्यूटी पे नहीं करते हो, ओके, तब तक क्लियरेंस नहीं मिलेगा ना। अब आपका सवाल होगा क्या कि सर ये जो कस्टम ड्यूटी है ये डिपार्टमेंट असेस करता है या सेल्फ असेसमेंट है? कस्टम ड्यूटी सेल्फ असेसमेंट है। ओके, सेल्फ असेसमेंट है मतलब क्या? स-, मतलब ये बिल ऑफ एंट्री जब आप फाइल करते हो तो आपको खुद को ही ये कैलकुलेट करके देनी पड़ती है। ओके, कैलकुलेट करके देनी पड़ती है, calculate the duty, self assessment है। ओके, फिर वो इनकम टैक्स हो, जीएसटी हो या कस्टम्स हो, सभी में गवर्नमेंट ने सेल्फ असेसमेंट रखा हुआ है। जस्ट मिनट, सभी में गवर्नमेंट ने सेल्फ असेसमेंट रखा हुआ है। तो ओके सर वो इंपोर्टर लेमैन कैसे कैलकुलेट कर पाएगा? तो भाई लेमैन तो जीएसटी भी कैलकुलेट नहीं कर सकता। इसके लिए एक्सपर्ट्स होते हैं लाइक <clears throat> लाइक और chartered accountant, cost accountant, company secretary. तो ये उनको ओके हमारे पास आना पड़ता है। हम ये जो सुबह से लेके शाम तक पढ़ रहे पढ़ रहे ओके, हमें अपना माइंड अप्लाई करना पड़ता है, हमारा स्किल यूज करना पड़ता है और उनकी कस्टम ड्यूटी निकाल के हम देंगे और हमारा फीस लेंगे। ओके, पर जहां तक है ये इंपोर्टर की लायबिलिटी है कि वो कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करे। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो सेक्शन 47 में उसकी कस्टम ड्यूटी जब तक जो भी आपने असेस की है, ओके, ऑफिसर चेक करेगा कि वो राइट है, ओके, और वो राइट होने के बाद आप कस्टम ड्यूटी पे करोगे। ना आपका एक सवाल आ सकता है, सर कस्टम्स एक्ट में रिटर्न होता है क्या? जैसे सर इनकम टैक्स में, इनकम टैक्स में हमने देखा रिटर्न होते हैं, रिटर्न मतलब आपने जो भी टैक्स असेस किया वो सेल्फ असेसमेंट आप डिपार्टमेंट को बता रहे हो। ओके, जीएसटी, जीएसटी में भी रिटर्न होते हैं, यानी जो आपने टैक्स असेस किया इनवॉइस में, ओके, वो आप डिपार्टमेंट को बता रहे हो। क्या कस्टम्स में रिटर्न होता है क्या? कस्टम्स में रिटर्न कॉन्सेप्ट नहीं होता है, आपका ट्रांजैक्शन वाइज चेकिंग होता है। मतलब आप हर ट्रांजैक्शन का बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हो और वो बिल ऑफ एंट्री ऑफिसर हर ट्रांजैक्शन पे असेस करता है। ओके, वो हर ट्रांजैक्शन पे असेस करता है और वो असेस करने के बाद जहां तक देखा जाए ऑर्डर देता है कि हाँ आपका ट्रांजैक्शन सही है। जब वो हर ट्रांजैक्शन को असेस कर रहा है, ऑर्डर दे रहा है, तो रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है, इसलिए कस्टम्स में रिटर्न नहीं होते हैं। हाँ, पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, जो जीएसटी और कस्टम में डिफरेंस है। जीएसटी में आपको टैक्स मंथली या क्वार्टरली बेसिस पे गवर्नमेंट को देना पड़ता है। ओके, अगर आपने सुना होगा इन पहले जीएसटीआर वन फाइल होता है और बाद में थ्री बी फाइल होता है। ओके, तो ऐसे केस में ओके मंथली क्वार्टरली टैक्स देना पड़ता है, लेकिन कस्टम्स में monthly quarterly okay deferred payment facility सबको नहीं मिलती है, जो रेगुलर इंपोर्टर है उनको ही मिलती है, जो हम बाद में देखेंगे। अभी तो आप जनरली ये समझो कि कस्टम ड्यूटी आपको हर ट्रांजैक्शन पे देनी पड़ती है। अब आपका सवाल होगा कि सर कस्टम ड्यूटी नहीं दिया तो, तो आपको क्लियरेंस ऑर्डर नहीं मिलेगी। Okay, payment of custom duty बहुत जरूरी है, sorry payment of custom duty यहां पे बहुत जरूरी है, ठीक है, उसके बाद ही क्लियरेंस ऑर्डर मिलती है। अब मैं आपको ओके ये लॉ क्या कहता है, सेक्शन 15 क्या कहता है, इस पे लॉ होगा। सेक्शन 15 ये कहता है कि ओके आपको रेट कौन से अप्लीकेबल होंगे, जीएसटी के रेट, सॉरी कस्टम्स के रेट कौन से अप्लीकेबल होंगे। अब सर ये क्या है, ओके वर्डिंग्स देखो क्या है, relevant date, relevant date for duty rate, relevant date for duty rate. अब सर ओके ये जो अभी मैं पढ़ाऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, गार्ड बांध लेना, ठीक है। कस्टम ड्यूटी रेट क्या होने चाहिए, चलिए अब देखो क्या होता है। ओके जनरली बजट फेब में आता है। ओके एग्जाम्पल लेते हैं कि 10 फेब को बजट आया, 10 फेब को बजट आया। ओके फाइनेंस बिल प्रपोज हुआ, फाइनेंस एक्ट नहीं, फाइनेंस बिल ओके समझ लो 2024 प्रपोज हुआ, एग्जाम्पल लेते हैं। अब ये जो फाइनेंस बिल 2024, 2025, 2026 जो भी एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं, ओके ये प्रपोज हुआ, okay in the house of parliament, parliament में ओके ये जो है प्रपोजल दिया गया बाय फाइनेंस मिनिस्टर। ओके अब ये इस पे एक दो महीना डिस्कशन चलता है और बाद में ये बनता है फाइनेंस एक्ट, फाइनेंस एक्ट 2024, अगर 2025 होगा तो 2025 जो भी है, ओके फाइनेंस एक्ट बनता है। और जैसे ही वो फाइनेंस एक्ट बन जाता है, प्रेसिडेंट का असेंट मिल जाता है, ओके तो रिस्पेक्टिव एक्ट में अमेंडमेंट हो जाती है, मतलब अकॉर्डिंगली कस्टम्स कस्टम्स एक्ट या कस्टम टेरिफ एक्ट में अमेंडमेंट कर दी जाती है। ओके, अब देखो क्या होता है, लॉ क्या कहता है। अब समझ लो 10 फेब के पहले, 10 फेब के लिए पहले किसी गुड्स का कस्टम ड्यूटी रेट, सुनो, किसी गुड्स का कस्टम ड्यूटी रेट 10 फेब के पहले, यार जाने दीजिए, किसी, किसी गुड्स का कस्टम ड्यूटी रेट यहाँ पे टेंथ ऑफ फेब के पहले, हाँ, आ, समझ लो गोल्ड है और गोल्ड का रेट है यहाँ पे कस्टम ड्यूटी रेट 20%, अज्यूम करते हैं 20%, 10 फेब के पहले। नाउ प्रपोजल आया गवर्नमेंट का और प्रपोजल ये आया कि भाई यहाँ पे okay custom duty rate finance minister ने कहा कि ये कस्टम ड्यूटी रेट हम बढ़ा देंगे, ओके हम ये कस्टम ड्यूटी रेट बढ़ाने वाले हैं और 20% का अब वो बढ़ाने वाले हैं आगे, यानी आगे वो करने वाले हैं कस्टम ड्यूटी रेट 30%, यानी इंक्रीज किया गया ओके कस्टम ड्यूटी रेट। अब दोस्तों ये जो कस्टम ड्यूटी रेट इंक्रीज हुआ, ओके इंक्रीज हुआ, ठीक है, तो ये लागू कब से होगा? जिस दिन फाइनल बिल, फाइनेंस बिल प्रेजेंट हुआ उस दिन से लागू होगा, या जिस दिन प्रेसिडेंट का असेंट मिला फाइनेंस एक्ट, ओके एक दो महीने बाद जब भी मिला होगा उस दिन से लागू होगा। लागू कब से होगा? तो यहाँ ओके इंडिया में ओके पार्लियामेंट ने टेम्पररी प्रोविजनल कलेक्शन एक्ट, याद रखने की जरूरत नहीं है, provisional collection act, taxes provisional collection act pass करके रखा हुआ है और उन्होंने कहा कि अगर हमने प्रपोजल दिया होगा, इवन दो ये प्रपोजल होगा इन फाइनेंस बिल की हम रेट बढ़ाने वाले हैं, पर ये रेट लागू हो जाएगी ओके 10 फेब से, ओके यानी जिस ओके सॉरी ये रेट लागू हो जाएंगे, ओके यहाँ टेंथ फेब को प्रपोजल आया तो इलेवेंथ फेब से ही लागू हो जाएंगे, रात को 12 बजे से इलेवेंथ फेब से ही लागू हो जाएंगे, इवन दो वो फाइनेंस एक्ट 2024 प्रेसिडेंट का असेंट ना मिला हो, पास ना हुआ हो। क्योंकि रीजन आपको बता देता हूं, रीजन क्या है, रीजन ये है, ध्यान से सुनो, रीजन ये है कि यहां अगर लागू इमीडिएट नहीं किए, जैसे पहले होता था पेट्रोल के प्राइस बढ़ बढ़ गई तो इमीडिएटली रात को ही लागू हो जाती थी, आज अगर बढ़ा है, वैसे कस्टम ड्यूटी की रेट, मैं स्पेशली कस्टम ड्यूटी बोल रहा हूं, कस्टम ड्यूटी की रेट नेक्स्ट डे रात को 12 बजे से ही लागू कर दिए जाते हैं। ओके, और फिर प्रेसिडेंट का असेंट मिलेगा तब मिलेगा। इसका ये ऐसा क्यों किया गया, क्या कंट्रोल करना चाहते थे, तो मैं आपको बता दूं, वो ये कंट्रोल करना चाहते थे क्योंकि रेट अगर बढ़ा, बढ़ाए गए तो पूरे इंडिया को मालूम पड़ जाएगा कि गोल्ड के रेट बढ़, बढ़ रहे हैं। अगर ये लागू, अगर अब it it if it would have been applicable from finance act 2024, समझ लो यहां पे ये पास हुआ फिर अप्रैल, हाँ टेंथ अप्रैल को समझ लो फाइनेंस एक्ट पास हुआ और ये लागू टेंथ अप्रैल तक कर दिया जाए, तो वो केस में लोग क्या करेंगे, इस पीरियड के दौरान ज्यादा से ज्यादा इंपोर्ट कर लेंगे ओल्ड रेट में। गवर्नमेंट को ये बात पता थी कि अगर हमने इमीडिएट लागू नहीं किया तो लोग प्लानिंग करेंगे और इतना इंपोर्ट कर लेंगे इस पीरियड में क्योंकि रेट बढ़ने वाले हैं। तो वो सिचुएशन में आपने पुरानी बात कभी सुनी होगी कि कल से अगर पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ने वाली है तो पेट्रोल पंप पे लाइन लग जाती थी। ओके, पुरानी बात थी, पेट्रोल पंप पे लाइन लग जाती थी, कुछ याद है आपको? तो दोस्तों वैसा ही कुछ इसमें हो सकता है, इसलिए ओके नेक्स्ट दिन से ही ओके रात को बारह बजे से ये रेट्स लागू हो जाते हैं। तो ऐसे केस में ओके यहाँ पे पुराने रेट ट्वेंटी परसेंट थे, प्रपोजल आया रात को बारह बजे से इलेवेंथ फेब से रेट लागू हो जाते हैं। ओके, और नए रेट इसके बाद इलेवेंथ फेब के बाद या इलेवेंथ फेब को ओके कोई भी अगर इंपोर्ट होता है ओके तो वो केस में नए रेट अप्लीकेबल होते हैं। नाउ इसलिए ओके यहां पे कस्टम लॉ इतना प्रिसाइज है ना, सेक्शन फिफ्टीन क्या कहता है, ओके अगर रेट बदल गए, सुनो, अगर रेट्स बदल गए तो which is the relevant date for applicability of rates. मतलब क्या, मतलब समझ लो ओके मैंने मेरा गुड्स मेरे गुड्स ने जब टेरिटोरियल वाटर क्रॉस किया तब रेट था ट्वेंटी परसेंट, तब रेट था ट्वेंटी परसेंट, जब टेरिटोरियल वाटर क्रॉस किया तब रेट था ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। और यहां पे जब मैंने बिल ऑफ एंट्री फाइल की, एप्लीकेशन दिया, तब रेट हो गया थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट क्योंकि इन बिटवीन बजट आ गया और ये रेट बदल गया और तब रेट हो गया थर्टी परसेंट। तो ऐसे केस में सेक्शन फिफ्टीन क्या कहता है, सेक्शन फिफ्टीन ये कहता है which is the relevant date for duty rate. तो ऐसे केस में सेक्शन फिफ्टीन कहता है कि यहां पे जिस दिन आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे अंडर सेक्शन फोर्टी सिक्स, ओके ये फोर्टी सिक्स में जब आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे उस दिन का रेट लिया जाएगा। ओके मतलब ओके ये बताओ, सभी बताओ जो स्टूडेंट कनेक्टेड है, सेक्शन फिफ्टीन के हिसाब से यहां पे जिस दिन आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे उस दिन का रेट लिया जाएगा। ओके तो बताओ ट्वेंटी परसेंट अप्लीकेबल होगा जिस दिन टेरिटोरियल वाटर क्रॉस किया, या फिर थर्टी परसेंट अप्लीकेबल होगा, या फिर थर्टी परसेंट अप्लीकेबल होगा, बताइए कौन सा रेट अप्लीकेबल किया जाएगा, ट्वेंटी या थर्टी परसेंट?
थर्टी परसेंट ऑब्वियसली बेटा थर्टी परसेंट अप्लीकेबल किया जाएगा। ओके, क्योंकि सेक्शन फिफ्टीन कहता है यहाँ पे कि थर्टी परसेंट। अब देखो यहाँ केस क्या हुई थी और मजा यही आएगा। अब मैं पिक्चर में लाता हूं यहाँ पे सेक्शन ट्वेल्व और सेक्शन फिफ्टीन, और देखो बेटा मैं इतना गंदा लिखता हूँ, ऐसे डिनोटेशन अगर मैं आपको शेयर कर दूं तो आप बाद में इतने कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए प्लीज ओके मेरी रिक्वेस्ट है कि मैं वही शेयर करूंगा आपको जहां मुझे लगता है कि हाँ ये क्लियर है, जैसे चार्ट्स हो गए, कुछ डायग्राम्स हो गई, तो मैं वो शेयर करूंगा। ये इतने ऐसे डिनोटे थेरी सब्जेक्ट है, ऐसे डिनोटेशन और ऐसा तो आप तो मेरे को परेशान कर दोगे पूछ पूछ के, सर ये क्या लिखा हुआ है, सर ये क्या लिखा हुआ है, सर ये क्या लिखा हुआ है। ओके तो प्लीज ये बात को समझो, इनफ मैच्योर्ड हो जाओ। ओके हर सब्जेक्ट में पॉसिबल नहीं है, और क्या है आप मैच्योर्ड लोग हो, आदत सही सब्जेक्ट में सही लगाओ तो आपके लिए ज्यादा अच्छा है, ठीक है, आपके लिए ज्यादा अच्छा है। चलिए तो ये हमने देखा रिगार्डिंग टू कि आपको रेट कौन से एप्लीकेबल हो गया। अब देखो इन एक केस थी और इंडस्ट्री थी, नाम है garden silk mill limited, garden silk mill limited. Okay एक केस लॉ आपके सामने आ रही है, बड़ी अच्छी केस लॉ है इनिशियल लेवल पे समझने के लिए। आप सही आंसर दे रहे हो, सारे स्टूडेंट ने यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर दिया कि सेक्शन 15 अगर लागू करे तो सेक्शन 15 के हिसाब से आपका जो रेट होगा वो 30% रहेगा। बिल्कुल सही है, आपका 30% रेट लगाया जाएगा। अब इसमें गड़बड़ क्या होगी भाई, इंडस्ट्री का काम ही है डिस्प्यूट क्रिएट करना। चलो ओके लड़ते केस, देखते कोर्ट क्या कहता है। अब देखो क्या हुआ, आ, कंपनी का नाम है गार्डन सिल्क मिल्स लिमिटेड, बड़ी अच्छी लैंडमार्क केस है। लैंडमार्क मतलब यहाँ पे जिसने लॉ का इंटरप्रिटेशन को और क्लैरिटी दी, ओके, और सारे इश्यू रिजॉल्व कर दिया। लैंडमार्क केस क्या है? <clears throat> केस ये है कि यहां पे ये केस में दो सवाल पूछे गए, ठीक है, और कुछ जो भी प्रॉब्लम्स आए वो प्रॉब्लम्स भी क्लियर किए गए। सबसे पहला सवाल, ओके, ये केस में क्या था, अगर यहां सेक्शन 12 जो चार्जिंग सेक्शन है, अगर मैं सेक्शन 12 अप्लाई करूं तो सेक्शन 12 कहता है okay levy of custom duty will arise when goods are imported. चलो ठीक है, what do you mean by import? Import means bringing into India from a place outside India. ठीक है, मतलब when you crosses the territorial water, जैसे टेरिटोरियल वाटर ओके आपने क्रॉस कर दिया, लेवी आ गई, लायबिलिटी अराइज हो गई। चलो ठीक है, यहां लायबिलिटी आपकी अराइज हो गई, लेवी आ गई, ठीक है। उसके बाद में आपको ड्यूटी कब देना पड़ता है? सेक्शन 47 के हिसाब से।
आप जब क्लियरेंस ऑर्डर लोगे तो क्लियरेंस ऑर्डर के पहले ड्यूटी देना पड़ता है। यानी गवर्नमेंट कहीं पे ये नहीं कह रहा है कि ड्यूटी आपको यहीं देना पड़ेगा। भाई यहाँ ड्यूटी कलेक्शन पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये टेरिटोरियल वाटर इमेजिनरी लाइन है, नेविगेशन के थ्रू कंट्रोल होती है। ओके, ऐसे ओके, ऐसे थोड़ी फेंसिंग थोड़ी होता है वहां पे कि फेंसिंग हुआ, दरवाजा खोला, फिर आ जाओ टेरिटोरियल वाटर में, ऐसा थोड़ी होता है। वो ओके इमेजिनरी लाइन है। ओके, वहां कलेक्शन कैसे करेंगे, वहां ऑफिसर बैठा है, ओके दे दो ड्यूटी वहां पे, ओके, वैसा नहीं होता है। तो वहां लायबिलिटी अराइज कर दी, तुम हमारे टेरिटरी में आ गए, हमारे टेरिटरी में आ गए मतलब लायबिलिटी अराइज हो गई। ओके, हाँ, हमें पे तब करो जब आप बिल ऑफ एंट्री फाइल कर दोगे और ऑर्डर लेने के पहले पे कर दो। ठीक है, सेक्शन 15 के हिसाब से जब तुम अपना सेल्फ असेसमेंट करके बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, तो जब अपना सेल्फ असेसमेंट करोगे उस दिन का रेट ले लेना 30%। ओके, क्योंकि bill of entry is the self assessment document. ठीक है, अब दोस्तों गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड ने एक क्वेश्चन रेज किया इन द कोर्ट। हुआ क्या था, जब कंपनी का गुड्स आया और उसने टेरिटोरियल वाटर क्रॉस किया तब रेट अप्लीकेबल था 20%, डन। लेकिन जब बिल ऑफ एंट्री उसने फाइल किया, इन बिटवीन बजट आ गया और बजट में यहां पे टेक्सटाइल प्रोडक्ट के रेट बढ़ा दिए। गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड था तो टेक्सटाइल फैब्रिक्स पे यहां पे रेट्स बढ़ा दिए और रेट समझ लो 30% कर दिया। तो बिल ऑफ एंट्री जब कंपनी ने फाइल की, ओके समझ लो ये बिल ऑफ एंट्री कंपनी ने फाइल किया, ओके कंपनी ने फाइल किया bill of entry. Bill of entry जब फाइल किया तो बिल ऑफ एंट्री में इंपोर्टर ने सेल्फ असेसमेंट किया था 20% से, 20% से। ऑफिसर बिल ऑफ एंट्री चेक कर रहा है, ओके यहाँ पे समझ लो बिल ऑफ एंट्री है और officer bill of entry check कर रहा है। ऑफिसर ने देखा अरे 20% का ड्यूटी कैलकुलेट हुआ है। ऑफिसर ने पूछा ये क्या है, ये क्या है, सॉरी बिल ऑफ एंट्री नीचे गिर गई <laughs> यहाँ पे। <clears throat> वापस आते हैं हमारे डिस्कशन पे। तो ऑफिसर ने कहा ये क्या है, ओके नॉट एक्सेप्टेबल, मैं आपकी बिल ऑफ एंट्री एक्सेप्ट नहीं करूंगा। ओके क्यों? क्योंकि जब आप बिल ऑफ एंट्री की डेट जो है सर, इस डेट का रेट आप 30% है, बजट में बदल गया। गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड ने कहा, प्रोसेस को बहुत अच्छे समझना, बड़ा मजा आएगा। ओके सामने गार्डन, आप, आप समझ लो गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड है और मैं ऑफिसर हूं। ओके अब चलो एक केस ही लड़ते मजा आएगा। ओके केस ही लड़ते मजा आएगा। तो यहां पे ऑफिसर ने कहा I will not accept this bill of entry, मैं क्लियरेंस ऑर्डर नहीं दूंगा आपको इसके ऊपर। गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड के के काउंसलर ने कहा कि सर ये बिल ऑफ एंट्री आप एक्सेप्ट कर लीजिए, 20% से ड्यूटी आएगी।
ऑफिसर ने कहा कैसे 20% से ड्यूटी आएगी? ओके, क्योंकि सेक्शन 15 के हिसाब से जब आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे तब तो 30% रेट है। तो नाउ गार्डन सिल्मिक लिमिटेड के ओके यहाँ पे ऑफिसर ने कहा सर देखिए सेक्शन 12 के हिसाब से लेवी कब आती है? सेक्शन 12 के हिसाब से लेवी तब आती है when it crosses the territorial water. ठीक है सर, सेक्शन 12 चार्जिंग सेक्शन है। अगर सेक्शन 12 चार्जिंग सेक्शन है तो वो सिचुएशन में ओके जिस दिन लेवी हुई उस दिन का रेट 20% ही था, तो मैं तो 20% से ड्यूटी पे करूंगा। ऑफिसर ने कहा नहीं बॉस, मैं ये एक्सेप्ट करने वाला नहीं हूं, सेक्शन 15 के हिसाब से रेट उस दिन के लिए जाते हैं ओके जिस दिन आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे। That's all, I will not give the clearance order. अब मैं जो कहने जा रहा हूं ध्यान से सुनना ना। मैंने कहा सर ठीक है, आप एग्री नहीं है तो मुझे एक तो प्रोविजनल ऑर्डर दो, या फिर आप एग्री नहीं हो उसका ऑर्डर दो, मैं अपील में जाऊंगा, मैं अपील में जाऊंगा। केस अपील में आ गई, ओके कॉन्फ्लिक्ट हो गया, केस अपील में आ गई, tribunal, high court, supreme court तक केस केस चला कि रेट क्या होगा, क्योंकि कॉन्ट्रडिक्शन था 12 और 15 में, कॉन्ट्रडिक्शन था 12 और 15 में। अब दोनों के कंटेंशन सुन लो और उसके बाद आप डिसाइड करो कि क्या होगा। रेडी? रेडी हो या नहीं हो? कहिए yes sir, we are ready. अब पूरा कोर्ट आपके सामने प्रेजेंट करता हूं और इस कोर्ट में अब हुआ क्या देखते हैं। अगर मैं इस साइड हूं तो काउंसलर ऑफ डिपार्टमेंट, और अगर मैं इस साइड हूं तो काउंसलर ऑफ असेसी। ठीक है ना, काउंसलर ऑफ डिपार्टमेंट यहां पे वो क्या कहता है, my lord a case is clear, very clear. Now as per section 15 the rate of custom duty should be on the date when bill of entry is presented. My lord, a taxpayer has paid the, uh, sorry, taxpayer has presented the bill of entry on whatever is the date, on let's assume 10th April. On that date, applicable rate of custom duty is 30%. So my lord, duty is payable as per 15, that is 30%. So my lord, case is so clear, no discuss, no need to discuss further. Now, counselor of assessee, I object, my lord, I object. Now, okay, uh, <clears throat> यहाँ पे जज ने कहा, okay, go ahead. Counselor of assessee, my lord, as per section 12, L-, except otherwise provided in this act or any other law for time in force, the duties of custom shall be levied at the rate specified under the Custom Tariff Act on goods which are imported into India. Goods includes vessel, vehicle, aircraft, stores, baggage, currency, or negotiable instrument or any other kind of movable property. Now, India includes territorial water, and import means bringing into India from a place outside India. So, my lord, if we read section 12 with section 222, 227 and 223, definition of India and import, it seems that liability of custom will arise when it crosses the territorial water. तो जब पहली बार टेरिटोरियल वाटर क्रॉस किया उस दिन का रेट माय लॉर्ड 20% था। So my lord rate should be 20% and not 30%. That's all, my lord. Okay, how can we take the rate beyond levy? Levy sh-, uh, rate should be of that date when first time levy is arise. ठीक है, तो ऐसे केस में आपसे पूछना चाहूंगा, आपके पास 2 मिनट का टाइम है, जज क्या डिसीजन देगा? रेट 20 होने चाहिए, कॉन्फ्लिक्ट हो गया सेक्शन 12 में और 15 में। 12 कहता है लेवी यहां पे है और 15 कहता है रेट यहां के लेने चाहिए। ओके, तो आप बताइए कि रेट क्या होने चाहिए। आप ये एक केस में मैंने आपको बहुत सारी बातें पढ़ाई, बताए क्या होगा? वेरी गुड, वेरी गुड, पूछने के पहले ही जज का आंसर आ गया। वेरी गुड बेटा। नाउ अगर आपको सेक्शन 12 याद होगा तो स्टार्ट ही है, पिया हुआ है सेक्शन 12। सेक्शन 12 कहता है except otherwise provided in this act और any other law for time in force, यानी इसी एक्ट में अगर कहीं पे कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो वो सिचुएशन में <clears throat> okay that other section will prevail, इसलिए 15 के हिसाब से ही रेट लिया जाएगा। और दूसरा मैं आपको ये बता दूं, दूसरा मैं आपको ये बता दूं कि, अ, यस, यहां एक्चुअली दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन ही नहीं है। Section 12 just creating the liability, not quantifying liability. हर एक्ट में 3 इवेंट होते हैं, एक लेवी, दूसरा असेसमेंट, क्वांटिफिकेशन। तो कोर्ट का यह कहना था कि यहां पे सुनो, कोर्ट का यह कहना था कि सेक्शन 12 जस्ट लेवी क्रिएट कर रहा है, ओके, उसको क्वांटिफाई कब करना, कैसे करना, वो प्रोसीजर टोटली अदर सेक्शन में है, सेक्शन 15 में और सेक्शन 47 में। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, दोनों अपनी जगह सही है और अप्लीकेबल रेट जो रहेंगे वो 30% रहेंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत अच्छे से समझाया, ओके, सब बातों को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छे से समझाया। और देखो क्या कहा, केस है यहाँ पे, आ, पहले तो आप बुक में अंडरलाइन कर लो भाई, नहीं तो आपका ध्यान ही नहीं रहेगा। पहले तो आप बुक में अंडरलाइन कर लो, क्या अंडरलाइन करना है? इंपोर्ट की definition, bringing into India from a place outside India, ठीक है, ये अंडरलाइन करना है। और, अ, <clears throat> केस है गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड, ये केस मैं ले रहा हूँ। Supreme court observe in Garden Silk Mill Limited, मेरे साथ सभी ये यहाँ पे अंडरलाइन करेंगे, that import of goods will commence when they crosses the territorial water but continue and is completed when they become a part of mass of goods within the country. Mass of the goods within the country. बहुत अच्छे से समझा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि आप पूरे एक्ट को सेक्शन 12, 46, 47, 15 और बहुत सारे सेक्शन हैं, अगर आप पूरे एक्ट को देखते हो तो यहाँ पे हमारे एक्ट का इंटेंशन क्या है? एक्ट का इंटेंशन ये है कि जब टेरिटोरियल वाटर क्रॉस होगा तब इंपोर्टेशन जस्ट कमेंस हुआ, कंप्लीट नहीं। ओके, कंप्लीट कब होगा? जब गुड्स इंडिया का पार्ट बन जाएगा। थोड़ा इसको हम ऐसा देखते हैं, जस्ट अ मिनट। तो थोड़ा हम इसको ऐसा देखते हैं, ठीक है, ये, ये जाने दो डेट वेट सब, ठीक है, कुछ ठीक है बराबर। हाँ, तो वो क्या कहना चाहते हैं? वो ये कहना चाहते हैं कि टेरिटोरियल वाटर पे सुनो, टेरिटोरियल वाटर जब क्रॉस होगा तो वो टेरिटोरियल वाटर पे जस्ट कमेंस माना जाएगा। ओके, यहाँ पे जो है जस्ट इंपोर्टेशन कमेंस माना जाएगा, कंप्लीटेड नहीं, कमेंस माना जाएगा। कंटिन्यू एंड कंप्लीटेड, कंप्लीट तो तब होगा जब गुड्स इंडिया का पार्ट बन जाएगा। It become, it become part of, part of mass of, part of mass of goods of country, goods of country. जब वो इंडिया का पार्ट बना जाएगा तब वो कंप्लीट होगा, तब वो कंप्लीट होगा, ठीक है। तो पूरा कॉन्सेप्ट का समझ लो कि यहाँ जस्ट स्टार्ट हुआ है और जब वो इंडिया का पार्ट बनेगा तब कंप्लीट हो जाएगा। और इन दौरान ओके, इसके बीच में आप पे ड्यूटी कब आएगी? ड्यूटी आपको तब देना पड़ेगा जब आप bill of entry for home consumption file करोगे। ओके, यानी in short liability to pay customs duty आपकी कब आएगी? Okay, when you file bill of entry for home consumption. The taxable event being reached at the time when goods reach to custom barrier, custom barrier मतलब custom port, custom control, barrier मतलब custom control.
जब गुड्स कस्टम कंट्रोल में आ जाएगा and bill of entry for home consumption is file, आपने बिल ऑफ एंट्री फाइल किया and that bill of entry for home consumption. Okay, I hope you understood, yes और नो? ओके, एक मिनट, ये डिसीजन जो है, ये डिसीजन क्लैरिफाई करता है और ये क्लैरिफाई करता है कि आप जब ट-, आपका गुड्स जब टेरिटोरियल वाटर क्रॉस करेगा तो इमीडिएट ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है, वहां से इंपोर्ट कमेंस हुआ, कंप्लीट तो तब होगा जब गुड्स इंडिया का पार्ट बनेगा। और इन दौरान आपका टैक्सेबल इवेंट यानी लायबिलिटी टू ड्यूटी कब आएगा? आपकी लायबिलिटी तभी आएगी पे करने की, ड्यूटी पे करने की, जब आप bill of entry for home consumption file करोगे। ठीक है, डन। ये समझा कि नहीं समझा? ये समझा होगा तो जी टाइप करो, गार्डन सिल्क मिल लिमिटेड। यानी सर इससे हम क्या सीखे और एग्जाम में कैसे लिखना चाहिए तो मैं बताऊंगा। आप ये सीखे, एक लाइन में कहो क्या, आप ये सीखे कि जब तक बिल ऑफ एंट्री फाइल नहीं होती है, सुनो, जब तक बिल ऑफ एंट्री आपकी फाइल नहीं होती है तब तक कस्टम ड्यूटी पे करने की जरूरत नहीं है, इवन दो यहाँ पे गुड्स ने टेरिटोरियल वाटर क्रॉस कर दिया होगा। ठीक है, टेरिटोरियल वाटर क्रॉस कर दिया होगा, पर आपका टैक्सेबल इवेंट तभी आएगा जब आपने bill of entry for home consumption file की हो। ठीक है ना, अब एक सवाल जो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, sir what do you mean by bill of entry? Bill of entry यानी क्या? तो बिल ऑफ एंट्री मतलब application of clearance, underline, okay, application of clearance of goods from, from customs area to be submitted by importer to custom officer, उसे हम बिल ऑफ एंट्री कहते हैं। और bill of entry for home consumption यानी क्या सर? होम कंजम्पशन यानी क्या? It means clearance of goods in India. India is our home country, okay, और इंडिया में क्लियर करना उसे कहते हैं clearance of goods for home consumption, जो हमारे इंटेंडेड पर्पस के लिए हम क्लियर कर रहे हैं। चलिए अब एक कॉन्सेप्ट और मैं यहाँ होगा और वो है वेयर हाउसिंग। लेकिन आगे बढ़ने के पहले आपके कोई सवाल और क्वेश्चंस हो गए तो मैं यहाँ पे आपको दो मिनट का टाइम देता हूँ, आप अपने सवाल और क्वेश्चन पूछ सकते हो और फिर हम डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। चलो आप सवाल पूछो अगर कोई क्वेश्चन होगा। अभी बाकी सारे सवाल बाद में, भाई ये नहीं मिला वो नहीं मिला सब बाद में। अभी जो भी मैंने आपको पढ़ाया उसमें कोई डाउट और क्वेश्चन है आपको? एक्सचेंज रेट तो बेटा आगे आएगा, exchange rate, uh, bill of entry के होते हैं जनरली, पर उसमें भी कुछ पैरामीटर और है मैं जो आगे पढ़ा होगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चन?
चलो फिलहाल तो कोई क्वेश्चन नहीं है। अच्छे से समझ में आया? जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ कनेक्टेड है अच्छे से समझ में आया होगा तो एम जेड एम जेड टाइप करो और लाइक करो। <laughs> लाइक का जमाना है, ठीक है। चलो चलो फटाफट लाइक करो। Goods are sold from Pakistan to India within. अरे भाई मैंने कहा ना बेटा आशीष, कल ही तो कहा मैंने कि अगर किसी के साथ अपना ओवरलैपिंग होता है तो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स फिर वो नहीं होता है, as per international treaty decide होता है कितना एरिया हमारा आया है। चलो डन। चलो बेटा अब मैं एक कॉन्सेप्ट पे आऊँगा, कॉन्सेप्ट ऑफ वेयर हाउसिंग, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है? जस्ट मिनट, हम्म, एक डायग्राम पे आ जाओ, ऊपर जो दिया है वेयर हाउसिंग, इस डायग्राम पे आ जाओ। चलो सभी आ जाओ।
चलिए अब ये वेयर हाउसिंग कॉन्सेप्ट क्या है, <clears throat> थोड़ा ध्यान से सुनिएगा मैं जो आपको कहने जा रहा हूं। कस्टम्स में गवर्नमेंट ने एक फैसिलिटी दी है इंडस्ट्रीज को, और वो फैसिलिटी दी है वेयर हाउसिंग। ये यहाँ इसलिए समझाना जरूरी है क्योंकि इसका भी टैक्सेबल इवेंट जो है हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये वेयर हाउसिंग फैसिलिटी क्या है? वेयर हाउसिंग फैसिलिटी ये है कि अगर आप कोई भी गुड्स इंपोर्ट करते हो तो सेक्शन 47 क्या कहता है? 47 कहता है कि जब तक आप यहाँ पे कस्टम ड्यूटी नहीं दोगे तब तक आपको क्लियरेंस ऑर्डर नहीं मिलेगी। क्लियरेंस ऑर्डर नहीं मिलेगी मतलब क्या होता है? मतलब आपने जो भी गुड्स इंपोर्ट किया उसका पूरा कस्टम ड्यूटी आपको पे करना पड़ेगा। लेट्स टेक एग्जांपल, मैंने कोई ऐसा गुड्स लाया जो 2000 क्वांटिटी का है और कंसाइनमेंट 10 करोड़ का है। अब कंसाइनमेंट जो 10, ओके ध्यान से सुनना, कंसाइनमेंट 10 करोड़ का कंसाइनमेंट है और 2000 क्वांटिटी अनलोड किया। मेरे सप्लायर ने तो मेरे को क्रेडिट दिया, एक साल का क्रेडिट दिया है, लेकिन जैसे ही वो गुड्स ओके यहाँ पे लैंड हो जाता है पोर्ट पे, पोर्ट पे लैंड होने के बाद बेटा मेरे सामने क्या चैलेंज आता है? मेरे सामने चैलेंज आता है कि हमारी गवर्नमेंट सेक्शन 47 में ये कहती है कि आप उसकी कस्टम ड्यूटी पे करोगे, कस्टम ड्यूटी पे किए बिना हम क्लियरेंस नहीं देंगे। अब ओके यहाँ पे मेरे गुड्स पे कस्टम्स ड्यूटी जो है अराउंड 40-50% जाती है। अब सर 40-50% कैसे जाती है? बेसिक कस्टम ड्यूटी होगी यहाँ पे 10 टू 15%, उसके बाद में एडिशनल कस्टम ड्यूटीज आती है, एसीडीज आती है और कुछ अदर ड्यूटीज आती है, समझ लो। तो ओके, अब ये सर एडिशनल कस्टम ड्यूटी क्या होती है, अदर ड्यूटीज क्या होती है, वो मैं आगे के चैप्टर में पढ़ाऊंगा। अभी हम थोड़ा बीसीडी समझ लेते हैं, पर एक ओवरऑल आइडिया समझ लो कि जब आप कोई गुड्स इंपोर्ट करते हो तो 30 टू 50% का कस्टम ड्यूटी का, सारे कस्टम ड्यूटीज मिला के 30 टू 50% का बर्डन आता है। अब इमेजिन करो कि अगर आप यहाँ पे 10 करोड़ का गुड्स ला रहे हो और ये 10 करोड़ का गुड्स जो आपने इंपोर्ट किया, ओके सप्लायर ने तो क्रेडिट दे दिया, इतना बड़ा कंसाइनमेंट लाया, ओके, पर उसकी ड्यूटी अज्यूम करते सारी ड्यूटीज मिला के, बीसीडी एसीडीज मिला के यहाँ पे 30% का ड्यूटी आपको लग रहा है, तो 3 करोड़ आपको देना पड़ेगा और जब तक आप 3 करोड़ रुपीस नहीं पे करते हो क्लियरेंस ऑर्डर नहीं मिलेगा। अब आपका सवाल होगा कि सर फिर इतने गुड्स लाए क्यों, थोड़े थोड़े लाते हैं। ओके, क्योंकि 3 करोड़ रुपए पे करना कोई जोक नहीं है। ओके, आज आपको अपने जेब से निकाल के देना पड़ेगा और कस्टम ड्यूटी तो ट्रांजैक्शन वाइज है, जब तक आप पे नहीं करोगे क्लियरेंस ऑर्डर आपको मिलेगा नहीं। तो ऐसे केस में सर यहाँ पे थोड़ा थोड़ा लाते, बेटा इंटरनेशनल मार्केट में ऐसा नहीं होता है कि थोड़ा थोड़ा गुड्स लाया। क्यों नहीं ऐसा होता है? क्योंकि रीजन यहाँ पे ये है कि अपनी freight cost, transportation cost economical होने के लिए लोग बहुत सी बार बल्क में परचेस कर लेते हैं और सप्लायर भी क्रेडिट देता है उसका। तो मैंने बल्क में ला लिया, सप्लायर ने क्रेडिट दे दिया, लेकिन मेरी गवर्नमेंट ही मुझे सपोर्ट नहीं कर रही है। मेरी गवर्नमेंट कहती है पूरा 3 करोड़ पे कर। ओके, अब मैं अगर यहाँ पे 3 करोड़ रुपीस पे कर दूं तो मेरे जेब से तो बहुत बड़ा पैसा एंगेज हो गया। तो फिर यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक फैसिलिटी दी है और वो फैसिलिटी है वेयर हाउसिंग।
आई रिपीट, वो फैसिलिटी है वेयर हाउसिंग। वेयर हाउसिंग क्या होता है? अगर आपको क्लियरेंस करना, ओके, आपको यहाँ पे इमीडिएट कस्टम ड्यूटी नहीं पे करना है क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है, या पैसा होगा तो भी आप अभी एंगेज नहीं करना चाहते हो क्योंकि आपको इतने क्वांटिटी का काम ही नहीं है, तो आप जो है ये गुड्स कस्टम्स एरिया से निकाल के वेयर हाउस में रख सकते हो। अब आ जाते हैं वेयर हाउस। ओके, वेयर हाउस में अगर आप रखते हो तो आ, आप विदाउट कस्टम ड्यूटी, सुनिएगा, आप विदाउट कस्टम ड्यूटी ये गुड्स वेयर हाउस में रख सकते हो। चलिए अच्छी बात है, विदाउट कस्टम ड्यूटी आप वेयर हाउस में रख रहे हो। ओके, अब ये वेयर हाउस होते कहाँ हैं? जैसे एग्जाम्पल की तौर पे ले लो कि आपने गुड्स इंपोर्ट किया मुंबई पोर्ट पे, और मुंबई पोर्ट पे आपने इंपोर्ट करने के बाद अभी आपको क्लियर नहीं करवाना है, तो वो सिचुएशन में आपने वेयर हाउस में रख लिया। अब आगे बढ़ने के पहले मैं आप सभी को एक बात कहना चाहूंगा कि जो भी आपके डाउट्स और क्वेश्चंस होंगे वो बाद में पूछना जब मैं आपको टाइम दूंगा, पहले पूरी कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। नाउ अब गुड्स आ गया वेयर हाउस में। अब वेयर हाउस कहाँ होते हैं सर? तीन टाइप के वेयर हाउसेज होते हैं, public, private and special. Okay, public warehouse जो होते हैं म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के वेयर हाउस है, सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन, जैसे पुणे, पुणे के आसपास अगर आप देखोगे, या अहमदाबाद या सूरत या फिर औरंगाबाद, या आप जहां पे भी दिल्ली, दिल्ली में बहुत सारे municipal corporation, central warehousing corporation या लोकल बॉडीज के वेयर हाउस होते हैं जिसे पब्लिक वेयर हाउस कहा जाता है। ओके, उनको लाइसेंस मिलते हैं, अप्रूवल मिलता है कि चलो आप कस्टम्स, आप स्पेशल अप्रूवल रहता है कि हाँ ये, ये म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का, ये सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन का वेयर हाउस, ये जो है कस्टम अप्रूव्ड वेयर हाउस है। कस्टम अप्रूव्ड वेयर हाउस है मतलब क्या? मतलब ये है कि वहां पे जो है आप कस्टम्स के गुड्स रख सकते हो। इसमें बहुत बड़ा ओके, यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट होता है वेयर हाउसिंग कंपनी का। क्यों? क्योंकि अगर उनके वेयर हाउस कस्टम अप्रूव्ड हो जाए तो ऐसे केस में बहुत सारे इंपोर्टर उनके वेयर हाउस में रखेंगे और इनको वेयर हाउसिंग चार्जेस भी बहुत खास, अच्छा खासा मिलेगा। तो ऐसे सिचुएशन में ओके, पब्लिक वेयर हाउसेस जो होते हैं, जो अप, जिसके अप्रूवल लेने पड़ते हैं, अ, अगर अप्रूव्ड हो जाए तो वहां आप कस्टम गुड्स रख सकते हो। जैसे पुणे में बहुत सारे पब्लिक वेयर हाउसेस है, ओके, कि जहां आपने मुंबई से गुड्स लाया होगा तो मुंबई से आप जो है ओके पुणे शिफ्ट कर सकते हो विदाउट ड्यूटी, विदाउट ड्यूटी आप शिफ्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होता है प्राइवेट वेयर हाउस। सर ये प्राइवेट वेयर हाउस क्या होते हैं? जरूरी नहीं कि आप municipal corporation, central warehousing corporation इनके वेयर हाउस में रखो, आप अपने पर्सनल वेयर हाउस में भी रख सकते हो। अपने ओके आपके वेयर हाउस है ठीक है, उसके लाइसेंस ले लो, उसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है कि भाई ये मेरा ओके वेयर हाउस है, मुझे लाइसेंस दो, मैं रख ओके रख सकता हूँ मेरे वेयर हाउस में। तो यहाँ पे कस्टम डिपार्टमेंट आपके वेयर हाउस को भी लाइसेंस देता है, जिसे हम प्राइवेट वेयर हाउस करते हैं।
और जैसे आपके, आपके वेयर हाउस का अप्रूवल आ गया, लाइसेंस आ गया, आप गुड्स रख सकते हो अपने प्राइवेट वेयर हाउस में भी विदाउट ड्यूटी, लेकिन आपको लाइसेंस लेने पड़ेंगे अपने वेयर हाउस के। और कुछ स्पेशल वेयर हाउस होते हैं, ये स्पेशल वेयर हाउस कस्टम कंट्रोल होते हैं, यानी पूरे कस्टम डिपार्टमेंट के लॉक में होते हैं। हाँ, गवर्नमेंट ने कुछ गुड्स नोटिफाई किए जो वेयर हाउसिंग चैप्टर में आगे पड़ा होगा, वो कुछ कैटेगरी ऑफ गुड्स, जैसे गोल्ड ले लो एग्जाम्पल के तौर पे, कुछ कैटेगरी ऑफ गुड्स आप पब्लिक और प्राइवेट में नहीं रख सकते, गवर्नमेंट के जो लॉक्ड वेयर हाउस होते हैं, क्योंकि वो पूरा लॉक गवर्नमेंट के कंट्रोल में होता है, तो गवर्नमेंट के जो लॉक वेयर हाउस होते हैं, जो कस्टम डिपार्टमेंट के कंट्रोल में होते हैं, ओके, वो स्पेशल वेयर हाउस में ही रख सकते हैं। अब इससे रिलेटेड और डिस्कशन जो हम करेंगे वेयर हाउसिंग चैप्टर में करेंगे, जहां पब्लिक, प्राइवेट और स्पेशल। अभी तो आप अभी बेसिक लेवल पे इतना समझ लो कि आप without duty, I repeat, without duty goods warehouse में रख सकते हो। नाउ स्टेप बाय स्टेप आते हैं। ओके सर, हमारा गुड्स कस्टम एरिया में अनलोड हो गया, अनलोड होने के बाद मुझे अभी क्लियर नहीं करवाना है फॉर होम कंजम्पशन। अब आपके सामने दो वर्ड्स आने वाले, बी केयरफुल। ओके, आपके पास अगर रफ नोटबुक होगी तो दो वर्ड्स लिखो, चलो लिखो तो आपका थोड़ा ग्रिप आएगा। एक लिखो bill of entry for home consumption, rough में लिखो, रफ में लिखो। ओके, मैं थोड़ी प्रैक्टिस करवाना चाहता हूँ। ओके, एक लिखो bill of entry for home consumption, ठीक है, और दूसरा लिखो bill of entry for warehousing, second लिखो bill of entry for warehousing. चलिए ओके, डिफरेंस मैं आगे बताऊंगा, आपने दो वर्ड्स लिखे, ग्रिप आ गई। ओके, अब पहला वर्ड को एक्सप्लेन कर देता हूं। Bill of entry for home consumption क्या होता है? Bill of entry for home consumption, जब आपको ड्यूटी पे करके गुड्स डायरेक्ट क्लियर करना है फॉर इंटेंडेड पर्पस, आपका जो भी पर्पस है उसके लिए डायरेक्टली क्लियर करना है और आप ड्यूटी देने के लिए रेडी हो, ड्यूटी देने के लिए रेडी हो, तो वो सिचुएशन में आपकी बिल ऑफ एंट्री का नाम होता है bill of entry for home consumption, ठीक है। लेकिन आपको अभी फिलहाल ड्यूटी नहीं देनी है क्यों, ओके, और आपको ड्यूटी डेफर्ड करनी है, एक नया वर्ड आ गया पिक्चर में, ड्यूटी डेफर्ड करनी है, बाद में देनी है। तो अब ओके, वो केस में आप अपने गुड्स वेयरहाउस में रख सकते हो, पर जब आप वेयरहाउस में रखोगे तब आपके बिल ऑफ एंट्री का नाम होगा bill of entry for warehousing. ये समझ में आया क्या? ओके, यहां तक समझ में आया तो जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है, जितना लेक्चर हमारा इंटरेक्शन में होगा, ओके, ये ग्राफिक्स में होगा, पीपीटी में होगा, उतना आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और कस्टम बहुत इंटरेस्टिंग होते जाएगा। दोस्तों ओके, मैं आपको कह दूं कि आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि कस्टम्स आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो। आप ओके, यहाँ पे ये मैपिंग से आ, आ, आपकी अंडरस्टैंडिंग इतने डेप्थ लेवल पे जाएगी कि आपको एग्जाम में लिखते वक्त ये पिक्चर सारे याद आएंगे। इसलिए दोस्तों मैं ओके, अगर आपको इस बार 80 पार लेने हैं और मेरी बेस्ट विशेस लेनी है, तो जब भी मैं कहूँ तो आपको यहाँ पे ओके मुझे रिस्पॉन्स देना है और लाइक भी करना है, ठीक है। <laughs> तो चलिए, तो नाउ नेक्स्ट आते हैं। ओके, यहाँ ये ये बताओ, ये समझा क्या bill of entry for home consumption? मैं पढ़ाते रहूंगा और आप रिप्लाई देते रहना। ओके, रीजन ये है कि मैं अगर आपके रिप्लाई का वेट करते बैठूं तो मेरा वो एक मिनट भी वेस्ट हो जाएगा और भाई साहब मुझे ओके बहुत डेप्थ में कवर करना है, हमारे पास जितना टाइम अवेलेबल है उसमें, इसलिए मैं आपसे ये कहूँगा कि आप रिस्पॉन्स जरूर देते जाइए। तो ये होम कंजम्पशन और वेयर हाउसिंग, तो जैसे ऊपर हमने होम कंजम्पशन देखा, bill of entry for warehousing. जब मैं ये बिल ऑफ एंट्री फाइल करता हूं फॉर वेयर हाउसिंग, मुझे ड्यूटी पे करने की जरूरत नहीं है। ओके, जब bill of entry for warehousing देता हूं कस्टम्स एरिया में, ये वेयर हाउसिंग की बिल ऑफ एंट्री मुझे कस्टम्स एरिया में देनी पड़ती है कि भाई ये रही ओके मेरी bill of entry for warehousing, मैं वेयर हाउसिंग करना चाहता हूँ। ये जब मैं बिल ऑफ एंट्री देता हूँ तो इसमें यहाँ पे मैं बताता हूँ कि मैं कौन से वेयर हाउस में रख रहा हूँ, मैं अहमदाबाद वेयर हाउस में रख रहा हूँ, मैं सूरत वेयर हाउस में रख रहा हूँ, या मैं यहाँ पे पुणे वेयर हाउस में रख रहा हूँ। जो भी जहाँ पे भी वेयर हाउसेस है जिनको अप्रूवल मिला है या लाइसेंस मिला है उसकी सारी डिटेल्स देनी पड़ती है और मुझे असेसमेंट भी करना पड़ता है कि किस कौन सा गुड्स है, कितनी क्वांटिटी है, क्या है, सब बिल ऑफ एंट्री में डिटेल असेसमेंट करना पड़ता है, जो हम चैप्टर नंबर फोर में मैं आपको बताऊंगा कि कौन कितना डिटेल असेसमेंट करना पड़ता है। अभी आप समझ लो कि ये पूरा तीन चार पेजेस से बंच है बिल ऑफ एंट्री का, ओके, और इसमें सारा असेसमेंट करके मैं दे रहा हूँ बिल ऑफ एंट्री वेयर हाउस में ना। यहाँ पे ओके, अब bill of entry for warehousing file करने के बाद गुड्स जो है ऑफिसर आपको अलाउ करता है ओके वेयर हाउस में रखने के लिए, पर गवर्नमेंट ने उसके लिए कंडीशन डाली हुई है। और गवर्नमेंट ने क्या डाली हुई है? ओके, गवर्नमेंट ने कंडीशन डाली हुई है। और गवर्नमेंट ने क्या कंडीशन डाली हुई है? ठीक है, गवर्नमेंट ने यहां पे ये कंडीशन डाली हुई है कि जब आप bill of entry for warehousing file करोगे, जस्ट मिनट, जब आप bill of entry for warehousing file करोगे तो आपका गुड्स विदाउट ड्यूटी वेयरहाउस में जा रहा है। जब आपका गुड्स विदाउट ड्यूटी वेयरहाउस में जा रहा है तो भाई साहब ये पब्लिक वेयरहाउस है, ये प्राइवेट वेयरहाउस है, ओके, यहां से गुड्स गायब हो सकता है, स्मगल्ड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो गवर्नमेंट अपने आप को सिक्योर्ड करती है और गवर्नमेंट जो है ओके आपको कहती है कि पैसा नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, आप हमें बॉन्ड एग्जीक्यूट करके दे दो।
बॉन्ड एग्जीक्यूट करके दो, और बॉन्ड की अमाउंट थ्राइस द ड्यूटी, यानी अगर कुछ भी गड़बड़ होती है तो आपको ड्यूटी का थ्री टाइम्स का सिक्योरिटी हमें चाहिए। बॉन्ड यानी जस्ट सिक्योरिटी, नॉट पैसा, डोंट गेट कंफ्यूज, सिक्योरिटी चाहिए। और जो भी बॉन्ड की अमाउंट क्या होगी, थ्राइस द ड्यूटी। मतलब ये हुआ कि जब आप वेयरहाउसिंग की बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, जैसे आपने वेयरहाउसिंग की बिल ऑफ एंट्री फाइल की, तो वेयरहाउसिंग के बिल ऑफ एंट्री के साथ साथ आपको बॉन्ड भी अटैच करके देना पड़ेगा कि बॉन्ड अटैच करके दो, जिसमें आपसे बैंक गारंटी ली जाती है या ओके आ, कोई एफडी लीन करके लिया जाता है, कुछ सिक्योरिटी हमें चाहिए। और वो थ्राइस द ड्यूटी, यानी जो भी ड्यूटी होगा उसका थ्राइस। अब समझ लो आपने 10 करोड़ का कंसाइनमेंट लाया और 10 करोड़ का कंसाइनमेंट की ड्यूटी हो रही है थर्टी सॉरी थ्री करोड़, तो थ्री करोड़ का थ्राइस मतलब नाइन करोड़ का, सुनिए नाइन करोड़ का बॉन्ड साइन करके देना पड़ेगा, जिसकी बैंक गारंटी या ओके कोई एफडी वगैरह लीन या जो भी होगा तो वो देना पड़ेगा। अब आपका सवाल होगा कि सर अगर कोई यहाँ पे बॉन्ड नहीं दे पा रहा, हाँ पहले तो मैं आप सबको क्लियर कर दूं कि यहाँ पे पैसा नहीं मांग रहे नाइन करोड़, वो वो सिर्फ security by way of bank guarantee या अदर सिक्योरिटी मांग रहे हैं, ओके, या एफडी लीन कर दिया जो भी है, और वो थ्राइस द ड्यूटी मांग रहे हैं। क्यों? क्योंकि अगर फ्यूचर में स्मगलिंग हो गया तो हम ड्यूटी तो सेव हमारा सिक्योर करेंगे ही, पर उसके ऊपर लगने वाली पेनल्टी, इंटरेस्ट या अदर चार्जेस वो भी गवर्नमेंट सिक्योर कर रही है, इसलिए आपसे बॉन्ड थ्राइस द ड्यूटी लिया जाएगा। ओके, उतनी सिक्योरिटी ले लिया। ओके भाई साहब, मैंने bill of entry for warehousing file कर दी और बॉन्ड साइन करके दिया नाइन करोड़ का। नाइन करोड़ कहां से आया? दस करोड़ का कंसाइनमेंट, तीन करोड़ का ड्यूटी, ओके इसका थ्राइस यानी नाइन करोड़ का मैंने बॉन्ड साइन करके दे दिया, जिसमें बैंक गारंटी भी अटैच कर दी कि भाई कुछ हुआ तो मैं लायबल होगा, अगर कुछ हुआ तो, नहीं हुआ तो बात बात खत्म। चलिए अब मैंने यहां पे बॉन्ड साइन करके दे दिया, सुनिए ओके, उसके बाद में जब तक ये बॉन्ड नहीं मिलता है तब तक गुड्स यहां से ऑर्डर नहीं रहता है वेयर हाउसिंग का, यानी गवर्नमेंट आपका bill of entry for warehousing देखती है, उसके बाद में बॉन्ड देखती है, बॉन्ड आपने साइन किया क्या, और बाकी सब डॉक्यूमेंट्स देखती है। सर अगर कोई इंपोर्टर।